आज मैं एक ऐसी वैकेंसी के बारे में बात करने जा रहा हूँ। अगर आप एक स्टूडेंट हैं और कर रहे हैं गवर्नमेंट जॉब की तैयारी तो खासकर आज का वीडियो आप लोग देख सकते हैं। सरकारी नौकरी की तैयारी करने वाले इच्छुक उम्मीदवारों के लिए एक नई रिक्रूटमेंट है। गवर्नमेंट जॉब है, आवेदन प्रक्रिया इसकी शुरू हो चुकी है। इकतीस अगस्त तक आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। मैं बात करने जा रहा हूँ DRDO के अंदर। DRDO के अंदर रिसर्च यानी कि साइंटिस्ट की वैकेंसीज है। DRDO की अलग अलग डिपार्टमेंट में अलग अलग क्वालिफिकेशन और अलग अलग पोस्टों पे आवेदन होगा। अगर आप लोग ये ऑल इंडियन, पहले तो मैं क्लियर कर दूँ, ये ऑल इंडियन वैकेंसी है और इसमें 204 वैकेंसीज निकली हुई है। आवेदन प्रक्रिया इसकी ऑनलाइन होगी। आवेदन के साथ क्वालिफिकेशन की बात करें तो डिग्री, डिप्लोमा वगैरह आपके पास क्वालिफिकेशन है तो आप लोग इसमें लगा सकते हैं। और एप्लीकेशन फीस जनरल ओबीसी को ही देना होगा, जबकि एससी और एसटी कैटेगरी को यहाँ पे किसी प्रकार का कोई पेमेंट नहीं करना होगा। अब इन सारी चीज़ों के लिए अपन DRDO की ऑफिशियली साइट पे लेके चलें तो यहाँ पे देखें, ये इसकी ऑफिशियली साइट है और यहीं से इस पे रजिस्ट्रेशन होगा या लॉगिन आपने कर रखा है, अच्छी बात है, तो लॉगिन पे क्लिक करके यहाँ पे आपके कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल और पासवर्ड यहाँ पे डाल सकते हैं। अगर मान लीजिए आपने नए लोग हैं और DRDO की ऑफिशियली साइट पे जाके रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, पहली बार फॉर्म भरना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पे नेम, ईमेल, कॉन्टैक्ट नंबर और एंटर पासवर्ड डालना होगा। पासवर्ड आपको खुद को बनाना है, वो आप लोग देख सकते हैं। विज्ञापन की बात करूँ तो यहाँ पे देखिए, ये पूरा एक विज्ञापन है और ये पाँच पेज का एक विज्ञापन दिया हुआ है जिसमें हर एक डिटेल्स यहाँ पे दे रखी है। खासकर उन लोगों के लिए होगा जिनके पास या फिर जो जो इसकी तैयारी कर रहे हैं। विज्ञापन संख्या या फिर वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पे यो भी देख सकते हैं। सबसे पहले देखिएगा रिक्रूटमेंट असिस्टेंट जो सेंटर है RAC के रिक्रूटमेंट में होगी। लोकेशन की बात करें त्रिपुरा या दिल्ली होने वाली है और डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होगी और इसमें साइंटिस्ट बी DRDO 204 पदों पे वैकेंसी होगी। यानी कि मैंने कहा था कि DRDO के अंदर 204 पदों की वैकेंसीज है। इसमें जनरल, ओबीसी, एसटी, महिला और पुरुष सबको काउंट किया गया है। ऐसा नहीं कि ये सिर्फ एक ही कैटेगरी के लिए निकली हुई है और एक ही लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं। साथ ही कैटेगरी तो इसमें आवेदन करेगी करेगी, लेकिन इसमें महिला भी आवेदन कर सकती है। यहाँ पे देखिए साइंटिस्ट की एक सौ इक्यासी सबसे ज़्यादा वैकेंसीज की बात करें तो सबसे ज़्यादा पोस्ट इसी की ही दे रखी है, तो यानी कि इसमें सबसे ज़्यादा डिमांड इसी की होगी। इसी दौरान नेक्स्ट की देखिए साइंटिस्ट बी डी एस टी के ग्यारह वैकेंसीज है। साइंटिस्ट या इंजीनियरिंग की बात करें ए डी एम की छः वैकेंसीज है, या सी एम साइंटिस्ट बी की बात करें तो इसकी भी छः वैकेंसीज दे दे रखी है। क्लोजिंग डेट देखिएगा इकतीस अगस्त है। करंटली इसमें आवेदन करने वाले लोगों के लिए आयु सीमा आप जर्नल के लिए 35 वर्ष होगी, ओबीसी के लिए 38 वर्ष होगी, जबकि एससी एसटी कैटेगरी के लिए 40 वर्ष रहने वाली है। इसमें जो विज्ञापन संख्या है 45, ये आपको ध्यान रखना होगा क्योंकि जब फॉर्म भरेंगे तो ये नंबर्स वहाँ पे मांगे जाएंगे, तो आप लोगों को ये थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। ऑफिशियली साइट यहाँ से आवेदन कर सकते हैं, यहाँ भी आप लोग इसका विज्ञापन देख सकते हैं, यहाँ से भी आप लोग फॉर्म को सबमिट करवा सकते हैं। रही बात इसकी ये जानकारी, लेकिन अब मैं बात करूँ इसके क्वालिफिकेशन के बारे में या फिर पोस्ट के बारे में, कौन सी क्वालिफिकेशन किस पोस्ट के लिए अलाउ होगी। अब यहाँ पे देखिएगा, इसमें इलेक्ट्रिकल कम्युनिकेशन वाले जो ट्रेड के लोग हैं उसमें जर्नल, ओबीसी और क्वालिफिकेशन की बात करें तो फर्स्ट बैचलर डिग्री यानी कि बीई बीटेक वाले विद्यार्थी आराम से इसमें अप्लाई कर सकते हैं। गेट क्वालिफिकेशन अगर आपके पास है वैलिड तो भी लगा सकते हैं। इसमें देखिएगा ट्रेड या इंक्लूड की गई है जो ये आपके पास होगी। इस तरीके से बाकी और मैकेनिकल हो गया, इसमें भी आप लोग ये देख सकते हैं। तो ये चीज़ें आप लोगों को देखनी होगी। तो गाइज क्वालिफिकेशन की मैं सिंपली बात करूँ तो बी ए बी कॉम नहीं, इसमें B E B tech diploma वाली क्वालिफिकेशन मांगी जाएगी। एप्लीकेशन फीस की मैं फिर से इसमें विज्ञापन के साथ क्लियर कर देता हूं, क्योंकि मैंने पहले भी क्लियर कर दिया, लेकिन अपने दो पॉइंट क्लियर हो चुके हैं, पो-, पोस्ट, आयु सीमा, ये दोनों चीज़ क्लियर हो चुकी है। एप्लीकेशन फीस के बारे में मैं बात करता हूँ। अब यहाँ पे देखिएगा एप्लीकेशन फीस उन्हीं कैटेगरी को देना है, जैसे कि मैंने पहले भी बताया था, एप्लीकेशन फीस जनरल और ई डब्ल्यू एस या ओबीसी कैटेगरी को ही देना होगा, सिर्फ मेल कैंडिडेट को। यहाँ पे देखिए हज़ार रुपये उनको देना होगा। जबकि एप्लीकेशन फीस एससी और एसटी कैटेगरी की बात करें तो उन्हें यहाँ पे किसी प्रकार का कोई पेमेंट नहीं देना है, तो ये भी आप लोग देख सकते हैं। अब इसमें जो शॉर्ट लिस्ट निकाली जाएगी वो इस तरीके से होगी, गेट स्कोर के स्कोर को काउंट किया जाएगा, उसके बाद शॉर्ट लिस्ट निकाली जाएगी। आवेदन करने के लिए इसके ऑफिशियल साइट पे जाइए, हाउ टू अप्लाई पे क्लिक करके यहाँ पे फॉर्म को सबमिट करवा सकते हैं। तो गाइज इस तरीके की वैकेंसीज हैं, DRDO में निकली हुई है, फॉर्म भरना है तो अभी जाएं इसके ऑफिशियल साइट पे और अभी इसमें फॉर्म सबमिट करवा सकते हैं। वीडियो कैसा लगा, अगर कोई डाउट रह गया हो तो आप हमें पर्सनली कमेंट कर सकते हैं। आज का इतना ही, नए अपडेट के साथ फिर नए वीडियो की शुरुआत करेंगे। थैंक यू, जय हिंद।